हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। और उनहत्तर हज़ार भर्ती में जितने भी एस्पिरेंट थे, आज एकदम दमदार बहस के कुछ नौ पॉइंट्स मैं लेकर के आया हूँ, जो आज की कोर्ट अपडेट में इन नौ पॉइंट पर दमदार बहस हुई। तो अगर आप 40, 45, 50, 55 या 60, पैंसठ जो भी कैंडिडेट हैं, बीएड हैं, बीटीसी हैं, शिक्षा मित्र हैं, आप सभी के लिए ये खबर और ये नौ पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पूरा वीडियो ध्यान से देखें। उससे पहले आप सभी में से जो टेट सीटेट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक पुस्तक जो आप घर बैठे मंगवा सकते हैं उसके बारे में एक छोटी सी जानकारी, और फिर मैं डिस्कस करूंगा ये नौ बेहतरीन पॉइंट्स जो आज की कोर्ट में बहस में किए गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग सीटेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप सबके लिए best book Agarwal exam card की तरफ से पेपर पक्का फंसेगा इस टैग के साथ देख सकते हैं सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए। और ये किताबें सबसे बड़ी बात आपको कंबाइन मिल जाएंगी, यानी एक मोटी किताब आप चाहें तो ऑर्डर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, और या फिर चाहें तो आप बाल विकास, पर्यावरण, मैथमेटिक्स, कक्षा छः से आठ तक साइंस या कला वर्ग के लिए या वन टू फाइव के लिए, और इसके प्रैक्टिस सेट भी आप अपने घर बैठे मंगवा सकते हैं just one click. Description box में जो लिंक है, देखिए सीटेट एग्ज़ाम की ये बेस्ट सेलिंग बुक है, आप देख सकते हैं। और एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित थियरी, 2000 से ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्यायवार संकलन और सीटेट 2019 का सॉल्व पेपर। और सबसे बड़ा जो रेफरेंस यहाँ पर दिया गया है पीडी पाठक के आधार पर ये चाइल्ड डेवलपमेंट की बुक। पूरा कंटेंट आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल क्लियर। ये पीडीएफ है आप सबके सामने, सोशलाइजेशन, जीन पियाजे थियरी और सब कुछ बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके दिया गया है इन किताबों में। और यहाँ पर दोस्तों आप अगर देखेंगे तो और भी सब्जेक्ट की जो किताबें हैं वो इस लिंक पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। तो एक और किताब जो कि मैं पीडीएफ आपको खोल करके दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए संपूर्ण गाइड बुक है सीटेट के लिए। इसमें आपको कक्षा एक से पाँच हिंदी भाषा पाठ्यक्रम के अनुसार और सारी चीज़ें मिल जाएंगी। देख लीजिए ये है मोटी बुक, और इसके बाद जो है ये सारी चीज़ें लिंक पर क्लिक करें और घर बैठे मंगा लीजिए अग्रवाल एग्जाम कार्ड की तरफ से। Thank you so much. तो दोस्तों आज की सुनवाई में जो नौ पॉइंट्स पर डिस्कस हुई वो नौ पॉइंट मैं आपके सामने एक एक करके रखूंगा और आप लोग खुद देखिए। तो पॉइंट नंबर वन ये था AG साहब की तरफ से कि सिंगल बेंच का जो ऑर्डर है वो योग्यता के विरुद्ध आया था, ठीक है, यानी एलिजिबिलिटी के अगेंस्ट था। इस मैटर पर सबसे पहले बहस की गई AG साहब के द्वारा, एलिजिबिलिटी के अगेंस्ट। पॉइंट नंबर टू देखिए जो था वो ये था कि सरकार ने जियो में कट ऑफ लगाने की बात बोली है और सरकार ने एक बार ही कट ऑफ लगाया है, यानी उसने कट ऑफ में कोई परिवर्तन नहीं किया। दूसरा पॉइंट ये था बहस का। तीसरे पॉइंट में अड़सठ हज़ार पाँच सौ लिखित परीक्षा हुई थी, यानी उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं थे, और उसे मात्र एक दशमलव जीरो सात यानी एक लाख सात हज़ार लाख, वही एक लाख सात हज़ार लोगों ने परीक्षा दिया था, जबकि उनहत्तर हज़ार भर्ती जो थी वो ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम थी और इसमें चार लाख दस हज़ार लोग एग्ज़ाम दिए। तो दोनों भर्तियों का जो वो था स्वरूप वो अलग-अलग था, ऑब्जेक्टिव एंड रिटर्न का। ये तीसरा पॉइंट था। चौथे पॉइंट की अगर हम बात करें कि सरकार भारांक देने का अधिकार है सरकार को, तो उसे कट ऑफ लगाने का अधिकार भी शासन को है। ठीक है, ये चौथा पॉइंट था कि अगर शासन आपको भारांक दे सकता है तो वो कट ऑफ भी लगा सकता है, पासिंग मार्क। पांचवा जो पॉइंट था आज की बहस का, वो था उनहत्तर हजार भर्ती में कोई रूल चेंज नहीं हुआ है, जबकि 90 एंड 97 में सभी पक्ष को ध्यान में रख करके ये पासिंग मार्क लगाया गया। ये पांचवा पॉइंट था। छठवें पॉइंट में क्या बात की गई देखिए, 90 और 97 यानी 60-65 जो पासिंग मार्क है, उन्हीं लोगों को दिक्कत है जिनको 63 अंक का भारांक दिया गया था। ठीक है, 63 अंक का मतलब ये 25 अंक का भारांक, अब उसे जोड़ लीजिए कैसे भी करके वो अंक में, बाकी जो 25 का भारांक है वही की बात कर की जा रही है। सातवां पॉइंट था कि अगर केवल शिक्षा मित्र को ही नौकरी देनी होती तो उनहत्तर हज़ार का जो पेपर है वो ना करवाया जाता, बल्कि केवल और केवल इसमें शिक्षा मित्रों का एग्ज़ाम करवा दिया जाता, अगर केवल उनकी एलिजिबिलिटी देखनी थी तो। तो यहाँ पर केवल शिक्षा मित्रों की एलिजिबिलिटी की बात नहीं है, बात है बीएड, बीटीसी और शिक्षा मित्रों की एलिजिबिलिटी की। तो योग्यता का जो पैमाना है वो शासन अपने स्तर से तय करेगा। अच्छा, अगला पॉइंट था आठवां, उनहत्तर हज़ार भर्ती में साठ पैंसठ ये सरकार के द्वारा लगाया गया फर्स्ट कट ऑफ था, क्योंकि इन्होंने कट ऑफ में कोई परिवर्तन नहीं किया गया, और जैसा कि इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में ये बात कही थी कि एग्जाम के बाद ऐसा पासिंग मार्क आएगा। और नौवां पॉइंट ये था कि अगर AG सर के सामने अब लगता नहीं है कि कोई भी चीज़ बची है कहने को, सब कुछ बातें एकदम क्लियरली और फैक्ट वाइज कर गया है, तो नौवें पॉइंट में बात यही है कि दीपावली के पहले पहले इस केस का कुछ ना कुछ निस्तारण अवश्य कर दिया जाए, या तो 40-45 या 50-55 या 60-65, जो भी रिजल्ट आए जिसके भी पक्ष में आए, कम से कम उनहत्तर हज़ार पद हैं तो उनहत्तर हज़ार लोगों को नौकरी मिले।
तो दोस्तों ये थे नौ पॉइंट्स। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैं किसी के फेवर में नहीं बोल रहा, प्लीज़ डोंट टेक अदरवाइज। ये सिर्फ एक सूचना थी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.